NBT संवाद के एक और कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं कांग्रेस के सीनियर नेता श्री सचिन पायलट जी। सचिन पायलट हाल के सालों में कांग्रेस की ओर से सबसे बड़े तमाम नेताओं में देखें तो सबसे बड़े स्टार प्रचारक के रूप में उभरे हैं। अगर आप आंकड़े देखें तो पिछले कुछ चुनावों में हिमाचल प्रदेश हो, कर्नाटक हो, तेलंगाना हो और या इस आम चुनाव की बात हो तो सबसे अधिक प्रचार करने वाले नेताओं में इनका नाम सबसे ऊपर रहा है। इन्हें एक वोट, कांग्रेस के लिए एक बड़ा वोट कैचर नेता के रूप में इनको देखा जा रहा है। आज मैं इनसे ही, हम सारे NBT संवाद में तमाम NBT सहयोग से जानते हैं कि आखिर में क्या अभी तक चुनाव का क्या ट्रेंड है, कांग्रेस की मैनिफेस्टो में क्या ऐसी बातें हैं जो जनता इनको वोट करे, ये चूंकि पूरे देश में तमाम जगहों पे घूम रहे हैं तो क्या इनको लग रहा है कि क्या चार जून को क्या परिणाम आ सकता है। इन तमाम पहलू पर हम लोग अगले कुछ देर तक इनसे बात करेंगे, इनसे कुछ सवाल होंगे, ये अपनी बात रखेंगे। शुक्रिया सचिन जी, पहले आप अपनी बात बताएं कि क्या लग रहा है, कैसा लग रहा है अभी तक का चुनाव?
कि चुनाव का आज से मतदान हो रहा है पांचवें चरण का, और हर चरण जो मतदान का हो रहा है उससे कहीं ना कहीं जो एक बेचैनी है और एक घबराहट मुझे दिखती है बीजेपी और एनडीए के जहन के अंदर, और वो इसलिए मुझे लग रहा है कि धीरे-धीरे जो जनता की मंशा है, जो राय है, वो प्रकट हो रही है। हालांकि अभी एग्जिट पोल नहीं आए हैं और अभी मतगणना बाकी है, लेकिन जो लोगों का रुझाव, झुकाव और एक बदलाव का जो मूड है वो धीरे-धीरे प्रकट हो रहा है, क्योंकि बहुत बड़ा इलेक्शन, लंबा इलेक्शन रहा और बहुत बड़ा ये देश है, तो एक राय बनाना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन धीरे-धीरे चरणों के बाद एक चीज़ निकल कर आ रही है कि ये कोई वेव इलेक्शन नहीं है, इसमें कोई एक बहुत बड़ा मुद्दा प्रभावी नहीं है, लेकिन लबलबाव ये है कि कहीं ना कहीं लोग चाहते हैं बदलाव हो। बदलाव का मतलब है कि एक नई सरकार का निर्माण हो, और उस दिशा में लोगों ने वोट डाला है। जिन राज्यों में मैं गया हूँ वहाँ मुझे लगा कि हमारे जो कैंडिडेट्स हैं या इंडिया अलायंस के कैंडिडेट्स हैं वो बढ़त बनाए हुए हैं। बाकी तो मैं वो गलती नहीं करूँगा जो बीजेपी करती है, तीन सौ पार, चार सौ पार, पाँच सौ पार, वो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन ये कहूँगा कि पर्याप्त जन, जन, जनमानस का ये माइंड बन चुका है कि बदलाव होना चाहिए, और इसके बहुत सारे कारण हैं, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये बदलाव का इलेक्शन है और चार जून को एक अच्छा परिणाम कांग्रेस और इंडिया अलायंस के लिए आएगा।
सचिन जी, शुरुआत करते हैं राजस्थान से ही।
जी।
राजस्थान में अभी कुछ महीने पहले ही आपकी सरकार वहां गई है, तो क्या ऐसी चीजें हैं जिसको देख के लग रहा है कि कांग्रेस वहां पे वाप, वापसी कर सकती है, कम से कम लोकसभा में जो पिछली बार का दो बार का रिकॉर्ड रहा है कि बिल्कुल एक भी नहीं था, तो कितनी सीटें आप देख रहे हैं कि आप लोगों को मिल सकती हैं?
हम्म।
और आपने कहा कि आपने ओवरऑल घूमा है, तो आखिर वो क्या चीजें हैं जो लोग, आपने कहा कोई वेव नहीं है, तो किन मुद्दों पे लोग चुना वोट कर रहे हैं और क्या चीजें हैं जिनसे ये ऑपोजिशन को ये एक इंडिकेशन मिल रहा है कि लोग बदलाव चाह रहे हैं?
हम्म। कुछ बातें तो स्टेट स्पेसिफिक होती हैं, जैसे जो केरल में माहौल है वैसा मिजोरम में नहीं होगा, जो गुजरात में है वो कश्मीर में नहीं होगा, तो अलग अलग रीजन्स के अलग अलग पॉलिटिकल लैंडस्केप है। लेकिन एक जो एक यूनिफॉर्म चीज़ मुझे लगी है खासकर उत्तर भारत में, कि जिन स्टेट्स में भाजपा की सरकारें हैं और जहां पर अधिकांश सांसद भाजपा के हैं, वहां पर एक दस साल की एंटी इनकम्बेंसी बन चुकी है। दूसरा ये बात भी सच है कि इतने सारे दल चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन अगर चर्चा किसी मैनिफेस्टो की हो रही है तो सिर्फ कांग्रेस के मैनिफेस्टो की हो रही है। उसका कुछ श्रेय मैं भाजपा को देना चाहता हूँ कि उन्होंने बहुत सारे आरोप दागने की कोशिश करी है, और हमारा मैनिफेस्टो है उस बड़ा संक्षिप्त है, बड़ा क्रिस्प है, और जो तीन चार जो मार्मिक मुद्दे हैं उनको रेखांकित करता है। उदाहरण के तौर पर जैसे हम पहली पार्टी है जिसने एमएसपी पर कानून बनाने की बात रखी है, ये किसी और दल ने आज तक नहीं किया। बीजेपी ने कहा था कि तीन काले कानून विड्रॉ करने के बाद हम एमएसपी पे एक लीगल फ्रेमवर्क बनाएंगे, नहीं किया। फिर दोबारा किसान आंदोलित हुए, लेकिन हम लोगों ने स्टैंड लिया है कि एमएसपी पे कानून बनना चाहिए। दूसरा अग्निवीर का इशू है, क्योंकि सुर्खियों में नहीं है, लोगों को लगता है कि अब सब इसको भूल गए हैं, लेकिन गांव देहात में अधिकांश भर्तियां जो होती हैं वो ग्रामीण परिप्रेक्ष्य के रहने वाले लोगों के बच्चे पोते वहां नौकरी करते हैं, फौज में जाते हैं। उनको तो पीड़ा है कि दस साल भाजपा ने शासन कर लिया, अब वो कह रहे हैं पांच साल और चाहिए, तो उनको तो चाहिए दस जमा पांच पंद्रह साल, और फौज की भर्ती वाले लड़कों को आप दो सिर्फ चार साल, तो विरोधाभास है। तो ये बहुत बड़ा इशू है हिंदी हार्टलैंड के अंदर जो मुझे लगा देखने को। हमने कहा कि हमारी सरकार बनेगी तो हम अग्निवीर को रद्द कर कर जो पुरानी भर्ती थी उसको चालू करेंगे। किसानों का कर्जा माफ हो या नरेगा की पेमेंट्स कम से कम चार सौ रुपये करनी हो, और सबसे बड़ा ये दो मुद्दे हैं अक्रॉस कंट्री मैंने देखा है, महंगाई और बेरोजगारी। क्योंकि ये इतने चर्चित हैं, लोग इसको मुद्दा ही नहीं मानते हैं क्योंकि ये इसको एक वे ऑफ लाइफ मान लिया है। लेकिन 2014 में जो गैस का सिलेंडर चार सौ रुपये का था, आज हज़ार रुपये का है। और जो छोटा किसान दो पाँच बीघे में खेती करता है या मध्यम वर्ग का व्यक्ति है, तनख्वाह ले रहा है, वो अपने दो बच्चे नहीं पाल सकता इस तनख्वाह के। तो हमने कहा जो सबसे गरीब हमारे देश में परिवार हैं, प्रत्येक परिवार को हम लोग एक लाख रुपए की आर्थिक मदद सालाना देंगे। ये हमारा घोषणा में लिखा है, पत्र में लिखा है। तो हमारे मैनिफेस्टो को लोग पसंद कर रहे हैं। और मोर देन that मंजरी जी, ये देश भर में ना जो शासन चला दस साल का, जब चौदह में सरकार बनानी थी तो कहा हम काला धन समाप्त कर देंगे, करप्शन समाप्त कर देंगे और महँगाई को कंट्रोल में ले आएंगे, बेरोजगारी खत्म कर देंगे, दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी, किसान की आमदनी डबल करने की बात की थी। तमाम मापदंडों पर ये सरकार फेल हुई है। और आज चर्चा करते हैं तो फिर वही ले दे के मंदिर, मस्जिद, मुस्लिम, हिंदू, हिंदू, तो ये लोग समझ रहे हैं कि ये इनका लास्ट स्टैंड रहता है। जब आप परफॉर्मेंस पे, गवर्नेंस पे, डिलीवरी पे आप फेल हो जाते हैं तो आप वापस आ जाते हैं उस मुद्दे पर कि मंदिर मस्जिद की बात करते हैं। तो ये सारे इश्यूज मुझे लगता है कि लोगों के जहन में हैं और इस वजह से मुझे लग रहा है कि हम लोगों का परफॉर्मेंस पहले से बहुत बेहतर है।
सर, इंडिया का कॉमन मैनिफेस्टो लाने में क्या प्रॉब्लम हो गई और एक कॉमन चेहरा मोदी के अगेंस्ट लाने में क्या समस्या?
हम लोगों को लगा कि ये संसदीय प्रणाली है, यहाँ पर व्यक्ति विशेष बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। और हम लोग जैसे दो हज़ार चार में हमने चुनाव लड़ा था तो हमने कोई घोषित नहीं किसी को किया था, लेकिन जनता ने फिर भी वाजपेयी जी को हरा के जनादेश कांग्रेस पार्टी को दिया था। इस बार भी खड़गे जी ने खुद कहा कि एक बार हमें मैंडेट प्राप्त हो जाए, फिर एक दिन में हम सब बैठ के सारे अलायंस पार्टनर्स तय कर लेंगे किसको क्या जिम्मेदारी देनी है। आज तय कर लें कि ये वित्त मंत्री होगा, ये गृह मंत्री होगा, प्रधानमंत्री होगा, उसका कोई मतलब नहीं है। और जनता के जनादेश को हम फॉर ग्रांटेड लें भी ठीक नहीं है। पहले हमें आशीर्वाद मिल जाए, हम बहुमत तक आ जाएं तो निर्णय कर लेंगे। लेकिन हमारे गठबंधन में कोई इतना ललायत है पद पाने के लिए, ऐसा नहीं है। हम एक मैनिफेस्टो के अंदर भी हमारा जो देखिए जो बेसिक है, जैसे अग्निवीर है, सबकी सहमति है इसके अंदर कि हम चाहते हैं इसको समाप्त किया जाए। हम चाहते हैं जो टैक्स टेररिज्म है, एजेंसी का दुरुपयोग है और जिस प्रकार का वातावरण निर्मित किया है दस सालों में, पहली बार चलते चुनाव में प्रमुख विपक्षी पार्टी के बैंक के खातों को सीज किया गया है, पहली बार दो निर्वाचित मुख्यमंत्रियों को जेल में डाला गया है। तो इस पे तो कोई जरूरत नहीं मिनिमम प्रोग्राम की, सभी की एक राय है। तभी तो हम लोग चार पांच साल तक आपस में चुनाव भी लड़े हैं, लेकिन आज लोकसभा चुनाव के लिए हम सब इकट्ठे हुए हैं क्योंकि देश के परिप्रेक्ष्य में ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। हमारी जमहूरियत के लिए, लोकतंत्र के लिए, संवैधानिक संस्थाओं को संरक्षण देने के लिए हम सब इकट्ठे आए हैं। तो सबकी अंडरस्टैंडिंग है और इसी इशू को लेकर हम लोग ने इंडिया अलायंस का गठन किया।
लेकिन मैनिफेस्टो में जो जाति जनगणना जिस पर सबकी सहमति हुई आपकी, उसमें ये आरोप जैसे बीजेपी का काउंटर ये हुआ कि आपने देखा होगा कि इससे क्या अल्पसंख्यकों को कोटा दिया जाएगा उसमें से नंबर वन।
हम्म।
दूसरा जो कई बार दो हज़ार चौदह की से आप बात कर रहे थे, चौदह से लेकर चौदह हो या उन्नीस हो या जो अब इस इलेक्शन की बात नहीं, चौदह उन्नीस की बात करें तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन एक एक समस्या होती थी कांग्रेस बात पहुंचाने में अपनी जगह लोगों तक, तो इस बार वो गलती ना हो उसके लिए क्या आप लोग बने हैं?
नहीं, आपका पहला सवाल था जनगणना को लेकर।
देखिए, ये मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, हमारा मैनिफेस्टो छपा हुआ है, किसी का कोई ये बखान नहीं है या वर्णन मौखिक नहीं है, लिखित हमारा मैनिफेस्टो है। उसमें कहीं भी इस बात का उल्लेख नहीं हमने कभी किया है कि धर्म के आधार पर आरक्षण आप दीजिएगा। ये संविधान में पॉसिबल नहीं है, ना हमने कभी इसको कहा है। मैं सीरियस इस बात को खारिज करना चाहता हूँ जो भाजपा आरोप मढ़ना चाहती है। लेकिन जो इस देश में वंचित है, गरीब है, पिछड़ा है या मुख्यधारा से बाहर है, उस व्यक्ति को मदद, सहायता, संसाधन देने के लिए उसकी धर्म, जाति, लिंग, भाषा हमें देखनी नहीं है, क्योंकि देश में सब बराबर के हकदार हैं। ये हमारा बड़ा स्पष्ट कहना है। और धर्म को जोड़कर बार-बार इस तरह का आरोप लगाया जाता है तुष्टिकरण का। मैं स्पष्ट कर दूं कि कांग्रेस ने कभी नहीं कहा, ना हम कहना चाहते ना कह सकते कि आरक्षण या जो वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं उसमें कहीं धर्म आ जाएगा। ये देश सबका है, इसमें हम सबको बराबर के अधिकार दिए हैं। और हम तो कहते हैं भाई को किसी, चाहे हमारा अगड़ा हो पिछड़ा हो, दलित आदिवासी हो, सिख हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, जैन, बौद्ध, कोई भी हो, अगर वो मुख्यधारा के बाहर है, उसको लाने की एक संवैधानिक जिम्मेदारी सरकार की है, उसको हम निर्वहन उसका करेंगे, उसमें कोई कमी नहीं आने देंगे। लेकिन भाजपा क्या है, बार बार इसी मुद्दे को लेकर आती है कि कांग्रेस आ जाएगी तो आपकी दो में से एक भैंस छीन लेंगे या आपका कोई घर छीन लेगा। ये जो फियर मॉन्गरिंग है, ये कहीं ना कहीं डेस्परेशन को दिखाता है। ऐसा कुछ नहीं है, हमारे मैनिफेस्टो में साफ साफ लिखा हुआ है जो हमने अभी आप
नमस्ते सर, विनीत त्रिपाठी नाम है, ऑनलाइन टीम से हम हैं। अभी आपने कहा कि इंडिया अलायंस, जैसे सर ने पूछा और आपने कहा कि जो मुद्दे आप लोगों ने अपने मैनिफेस्टो में लगभग लगभग सब में उनकी सहमति है। आरक्षण की बात आपने कहा कि बीजेपी एक प्रोपेगेंडा फैला रही है, धर्म के नाम पे आरक्षण संविधान में है नहीं, इसलिए नहीं होगा। लेकिन लालू प्रसाद यादव ये कहते हैं, साफ-साफ कहते हैं मीडिया के सामने कि क्यों नहीं मिलना चाहिए मुस्लिमों को आरक्षण, और वो आपके इंडिया अलायंस में भी हैं, आपके सहयोगी भी हैं, लेकिन खंडन कहीं से नहीं आया फिर। लेकिन उसके बाद कि किसी इंडिया अलायंस के लीडर ने उस बात का खंडन किया हो कि नहीं भाई उनकी ये व्यक्तिगत राय है, तो इस पर आप क्या कहें?
मैं आपको बोल रहा हूँ, कांग्रेस की राय बड़ी स्पष्ट है, इसमें कोई विरोधाभास नहीं है। और जिस भी नेता ने ऐसा कभी कहा होगा उसके बाद उन्होंने उसमें करेक्ट करेक्शन किया है, उसको अपने जो बात कही है। उन्होंने क्या कहा, क्यों कहा, उसका मैं जवाब नहीं दे सकता हूँ, लेकिन मैं तो अपनी पार्टी का और हमारा जो औपचारिक गठबंधन है उसकी बात करना चाहता हूँ कि आरक्षण के जो प्रावधान है संविधान के अंदर बड़ा स्पष्ट लिखा है, socially educationally backward classes of people, और जो भी इस मापदंड को पूरा करता है उसको सरकार का समर्थन मिलने का अधिकार है, हक है। समय समय पर तब्दीली होती है, स्टेट अपनी लिस्ट पब्लिश करती है, उसमें जोड़ घाट कर सकते हैं, लेकिन इसमें religion is no criteria, it can never be, it is not part of the constitution और कभी नहीं हो सकता। लेकिन अगर कोई गरीब है या कोई बहुत ही पिछड़ा हुआ है, उसको इस वजह से हम मदद ना करें कि वो विशेष जाति या धर्म को बिलोंग करता है, वो भी गलत है। इसलिए संविधान के आधार पर सरकारें चलती हैं। एंड जो स्टेट है, इट इज एग्नोस्टिक.
किसी की पसंद नापसंद, लाइक डिसलाइक, ये तो मैं धन्यवाद देता हूँ अंबेडकर साहब का, ऐसा बना है संविधान हमारा, एयर टाइट है, उसमें वही हमारा सबसे प्रमुख ग्रंथ है सरकार चलाने का। इसलिए सरकार चलती है एक परंपरा और संविधान के तहत, उसमें किसी की व्यक्तिगत अच्छाई बुराई पसंद नापसंद का सवाल ही नहीं होता है। और धर्म, इस देश में हम धर्मनिरपेक्ष है, मतलब हर एक धर्म को बराबर का मान सम्मान है, कोई बड़ा छोटा नहीं है, और सब व्यक्तियों को वही मौलिक अधिकार संविधान में दिया है। उसी स्पिरिट पे हम लोगों ने अपना अब तक आज तक काम किया है। लेकिन ये आप इंटरेस्टिंग बात यह है कि 10 साल सरकार चलाने के बाद कोई भाजपा का नेता ये नहीं बोल रहा कि हम महंगाई कम कर देंगे, कि हम नौकरी दे देंगे। वो बात करें कि कांग्रेस में नेहरू जी ने तब ये कहा, इंदिरा जी ने तब ये कहा और मनमोहन सिंह ने तब ये कहा। कि आपने 10 साल में क्या किया उसका लेखा जोखा कोई नहीं दे रहा है। जो रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत होनी चाहिए उसके आधार पर संवाद तो हो, चर्चा तो हो। और राहुल गांधी जी ने तो कहा कि आप डिबेट कर लीजिए, प्रधानमंत्री जी को ऑफर किया, वो भी नहीं कर रहे हैं। तो डिबेट आप करें नहीं, सवाल जवाब करें नहीं, रिपोर्ट कार्ड आप दें नहीं, और अभी भी 1965 1975 की बात कर कर भाज-, भाजपा ही जो है कांग्रेस को ब्लेम करना चाहते हैं, वो कहाँ तक प्रासंगिक है?
सर, डिबेट की बात आपने कही तो वो उन्होंने बीजेपी के नहीं, भाजयुमो के लीडर हैं तेजस्वी सूर्या जी, सांसद हैं, उन्होंने एक लिस्ट में नाम उन्होंने कहा कि इंडिया, ये इंडिया अलायंस के ना तो आप नेता हैं, ना तो आप पीएम पद में हैं, ना तो आप अध्यक्ष हैं, किस लिहाज से आपको हम पीएम के सामने जो है बैठाएं?
भारत का नागरिक तो है ना, एक भारत का नागरिक अगर बोल रहा है कि चर्चा कर लीजिए हमसे तो अच्छी बात है ना। आप बड़ों को छोड़ दीजिए, आप एक नागरिक से चर्चा कर लें, उसमें मना, उसमें परहेज करने की क्या बात है।
सचिन जी,
और इतना आप में आत्मविश्वास है, इतना आप कॉन्फिडेंट हैं, तो जरूरत क्या है कि आप विपक्ष को या कांग्रेस के लोगों को तोड़ तोड़ के अपने पास ले जाएं। आप में इतना ही अगर जीत में आप, आपको लगता है इतनी आत्मविश्वास आपके अंदर है, 400 पार आप कर रहे हैं, तो फिर विपक्ष और कांग्रेस के नेताओं को तोड़ के आप अपने पास ला के उनको टिकट क्यों दे रहे हैं?
सचिन जी, कॉन्स्टिट्यूशन पे एक वो जो बहस चल रही है और पार्टी आपकी कह रही है कि अगर ये तिबारा आए, प्रधानमंत्री मोदी की तिबारा सरकार बनी तो ये संविधान बदल देंगे, लेकिन उनका काउंटर ये आ रहा है कि आप लोगों ने, आपकी पार्टी जब भी सरकार में रही उसने ज़्यादा बार संविधान संशोधन किए हैं, बहुत बार, तो इसको आप लोग कैसे काउंटर कर रहे हैं और नीचे तक ये मैसेज गया भी है आप जो कह रहे हैं?
ये तो जी मैं स्पष्ट कर दूं, पहली बात तो ये चर्चा शुरू कैसे हुई? माफ कीजिए, कांग्रेस ने कभी ऐसा कुछ नहीं कहा। ये सत्ता और सरकार का जो वायुमंडल है ना, इकोसिस्टम, वहीं से ये बड़े प्रमुख लोगों की तरफ से आवाजें उठी। और जब रूलिंग पार्टी की तरफ से इन बातों को कहा जा रहा है और बड़े पदों में बैठे लोग बात को बोल रहे हैं, यही कारण है कि बड़े नेताओं को बार-बार खंडन करना पड़ रहा है। भाई हमने तो कभी ऐसा कुछ कहा ही नहीं, आप ही के लोग बोल रहे हैं, उसको आप डिनाई कर रहे हैं, इसलिए आपको पब्लिकली बोलना पड़ रहा है कि हमने ऐसा नहीं कहा, ना हम ऐसा करेंगे। तो मैं पूछता हूं कि आपको ये खंडन करने की नौबत ही क्यों आई?
ये सब बात हमने कभी उठाई नहीं। और देखिए, जहां तक बहुमत की बात है, 400 सांसद तो राजीव गांधी जी के पास भी थे। कभी आपने सुना कि किसी ने इस आशंका को प्रस्तुत किया हो कि राजीव गांधी संविधान बदल देंगे या आरक्षण की व्यवस्था से छेड़छाड़ करेंगे? वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, उस समय से बात नहीं उठी। तो इस बार उनके अंदर से ऐसी आवाज निकलती है, उसका खंडन को करना पड़ता है।
क्या ये जो मुद्दा है ये रेजोनेट कर रहा है ग्राउंड पे, आपके वोटरों में, आपके कोर वोटर्स में जा रहा है कि संविधान एक इतना बड़ा इशू है, कोई इशू है?
ये बात ये बात हमारी या उनके वोटर्स की नहीं है, ये इस देश सबका है ना। 140 करोड़ लोग रहते हैं इसके अंदर, सब बराबर के जागरूक नागरिक सम्मानित हैं। अगर ये सवाल उठ रहा है, ऐसा नहीं कि हम भाई आज मैं, अच्छा देखो, आमतौर पर विपक्ष आरोप लगाता सरकार के ऊपर। मैंने पहली बार देखा है कि सरकार <laughs> आरोप लगा रही है विपक्ष के ऊपर। भाई हमने तो बात कही नहीं, आप ही के लोग बोलते थे बार बार, अब उसका वो खंडन करना पड़ रहा है क्योंकि उनको पता है पॉलिटिकली वो बैकफुट पे आ गए हैं। इसलिए इसमें कांग्रेस का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हाँ, as a principal opposition party मेरी जिम्मेदारी बनती है कि हम सवाल पूछें, काउंटर क्वेश्चन करें, जवाबदेही तय करें। और ये इतना बड़ा इशू बना ही क्यों? अगर आपकी पूर्ण बहुमत की सरकार है और लोगों को लगता है कि ऐसा हो सकता है, संभावनाएं बन रही हैं, इसका जवाब तो उनको देना पड़ेगा। और उनके जवाब पे कितना लोग विश्वास करेंगे वो अलग बात है।
वोटिंग से पहले ही आपका कैंडिडेट विड्रॉ कर जाता है, इसी तरह से इंदौर में भी हुआ। क्या आपको ये लगता नहीं कि मान लीजिए आपके कुछ सीटें जो चुनाव के बाद भी आपके कुछ कैंडिडेट ऐसे मतलब जा सकते हैं बीजेपी में, ये आशंका डर है सर?
देखिए, मैं बताता हूँ आपको, ये ठीक नहीं है। अगर आप चुनाव जीत रहे हैं तो चुनाव होने दीजिए ना, वोट पड़ जाएंगे, आप जीत जाइएगा। आप चुनाव ही ना होने दें तो इसका मतलब है कि आप कॉन्फिडेंट नहीं होंगे और आप इतने इनसिक्योर हैं कि आप चुनाव के लिए सारे जहां पे आप लेट्स से वो सीट आप जीत भी रहे हैं, तो क्या जरूरत पड़ी है वहां चुनाव खंडित कराने की या ना चुनाव ही ना हो वहां पर। इसका संकेत गलत जाता है। देखो, लोकतंत्र में हार जीत होती रहती है, बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो व्यवस्था है, जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, और मैं बार बार इस बात को बोलता हूँ कि सिर्फ वोट डालना या वोट डालने का अधिकार लोकतंत्र नहीं होता। लोकतंत्र का मतलब होता है कि आप एक मजबूत विपक्ष रहे, मजबूत संस्थाएं रहें, मजबूत मीडिया रहे, जवाबदेही तय हो, संवाद हो, विचार विमर्श हो, काउंटर क्वेश्चन हो। क्योंकि वोट तो डलते हैं रूस में भी, वोट तो पड़ते हैं पाकिस्तान में भी, लेकिन कोई भी उदाहरण देता है कि रूस बहुत लोकतांत्रिक देश है या लोकतंत्र बहुत जिंदा है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि वहां पे संस्थाएं कमजोर हो गई हैं। वोट डाल देना मात्र लोकतंत्र नहीं होता है। एक सेकेंड, इसलिए मैंने आपसे कहा चाह रहा हूँ कि जिस तरह आप कह रहे हैं कि चुनाव से पहले कोई कर रहा है, आप चलते चुनाव में कांग्रेस पार्टी के खाते सीज कर दें, आप पूरी ताकत सरकार की एजेंसियों का धड़ल्ले से दुरुपयोग करें, आप प्रेशर बनाएं, लोगों को पीड़ित करें, आवाज को दबाने का काम करें, इसको लार्जली लोग अच्छा नहीं मानते हैं और इसका उनको खामियाजा उठाना पड़ेगा, मैं ऐसा मानता हूँ।
सचिन जी, एक
लेकिन जहां आपने कहा कि जो हमारे कैंडिडेट्स चुनाव नहीं लड़े या उनको प्रभावित कर दिया गया या उनको जो भी कारण रहे, मैं इसको अच्छा नहीं मानता हूँ। हार जीत अलग है, लेकिन कॉन्टेस्ट ही ना होने देना, ये कहीं ना कहीं या तो एक साजिशाना मनोवृत्ति को दिखाता है या फिर असुरक्षा को दिखाता है।
आप मैनिफेस्टो की बात कर रहे थे और आप बता रहे हैं कि आपका मैनिफेस्टो जो है उसको लेकर विपक्ष ने जित-, जितनी चर्चा विपक्ष की वजह से हुई मैनिफेस्टो की, तो एक तरह से वो कांग्रेस की कम्युनिकेशन जो स्किल्स हैं उनको लेकर भी एक सवाल उठता है। जैसे जो मुफ्त राशन वाला जो है, पिछले दिनों खड़गे जी ने कहा कि ये कांग्रेस का ही जो अधिकार था दो, 2013 का, उसको जो है रिब्रांडिंग किया गया है। तो ऐसा क्यों है कि मोदी जी आपकी गारंटी वाला शब्द ले लेते हैं, वो रीब्रांडिंग कर लेते हैं, लेकिन कांग्रेस अपने ही घोषणा पत्र को ग्रास रूट तक पहुंचाने में उस तरह से कामयाब नहीं हो पा रही है जैसा कि होना चाहिए।
नहीं, आप बहुत जल्दी जज कर रहे हैं कि मैं काफ़ी व्यापक रूप से दौरे मैंने किए हैं और हमारे <laughs> मैनिफेस्टो की बहुत ज़्यादा चर्चा है। उसका कुछ लाभांश मैं देना चाहता हूँ सरकार को भी, क्योंकि उन्होंने ऐसी ऐसी बातें बोली हैं। मैं आपसे पूछ लेता हूँ, भाजपा के मैनिफेस्टो में क्या है किसी को मालूम है? आप में से किसी को मालूम नहीं होगा क्योंकि चर्चा में नहीं है। उन्हें पता है वो भाषण, वही जुमले, वही बात बोलनी है जो बोलनी है उन्होंने। हम लोगों ने बहुत सोच समझ के एक मैनिफेस्टो बनाया और हमारा इतिहास है। हम लोगों ने देश में रोजगार का कानून बनाया। ये कोई योजना, स्कीम, प्रोग्राम नहीं है, कानून है। अब सरकार चाहे नहीं बदल सकती है। चौदह में भाजपा ने खूब मजाक उड़ाया नरेगा का, आज तक उसको हटा नहीं पाए। ये रोजगार का अधिकार हम लोगों ने दिया ग्रामीण क्षेत्र के अंदर, सूचना का अधिकार, खाद्य सुरक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, ये हमारे वर्किंग है दस साल की। अब सरकार एनडीए की देख लीजिए, आप बीजेपी की, नोटबंदी, जीएसटी, तीन कृषि काले कानून, तो लोग तुलना तो करते हैं ना दोनों कार्यकाल की। फिर आपने कहा कि अ, अनाज देने की है या खाद्य खाद्य सामग्री प्रदान करने की बात है। जब बीजेपी विपक्ष में थी तो सबसे पहले तो उन्होंने विरोध किया एफडीआई, रिटेल में विरोध किया, एफडीआई डिफेंस में विरोध किया। आज सबसे बड़े पक्षधार हैं। हमने शुरू किया DBT, direct benefit transfer scheme. आज उसको लेके बहुत बखान करते हैं कि हमने पूरा डिजिटाइज कर दिया है। उस टाइम डीबीटी का विरोध किया, जीएसटी का विरोध किया, इंडो यूएस न्यूक्लियर डील का विरोध किया, डब्ल्यूटीओ का पार्ट बनने का विरोध किया, सब विरोध किया। सरकार बनने के बाद जीएसटी का श्रेय लेना चाहते हैं, डीबीटी का श्रेय लेना चाहते हैं। तो ये उनका जो इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग है वो पूरा घिन गई सरकार में आने के बाद। लेकिन हम लोगों का जो 91 में हम लोगों ने इकोनॉमी को लिबरलाइज किया था, उसका फल आज तक हमारी नौजवान पीढ़ी भोग रही है। ये मनमोहन सिंह जी वित्त मंत्री थे तब उस टाइम किया था हम लोगों ने। तो हमारा एक ट्रैक रिकॉर्ड है गवर्नेंस का। ठीक है, आप उसमें गलतियां निकाल सकते हैं, लेकिन हम लोगों ने हमेशा नीति नियत में फर्क नहीं रखा। बीजेपी ने क्या बोला विपक्ष में और सरकार में आने के बाद क्या पॉलिसीज बनाई आपके सामने। इसलिए जैसा आपने कहा अभी राशन की बात कर रहे हैं, किसी और गैर भाजपा सरकार में अगर कोई ऐसी घोषणा कर दे तो कहते हैं आप रेवड़ी बांट रहे हो, ये रेवड़ी कल्चर खराब है, और खुद आप अस्सी करोड़ लोगों को आप अनाज देना चाह रहे हो, दे रहे हो, पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनना चाहते, तीसरी या पांचवी, और पांच ट्रिलियन डॉलर की बात करते हैं। तो विरोधाभास बातों में ही है, भाषणों में भी है। रिकॉर्डेड हिस्ट्री में सबसे अधिक अनएम्प्लॉयमेंट आज, इन्फ्लेशन जो खाद्य पदार्थ है खासकर आसमान छू रही है, तो उस पर तो चिंता नहीं कर पा रहे हैं, ना रोजगार पे ना महंगाई पे, और बाकी चीजों पर ध्यान लोगों का भटकाने की कोशिश की जा रही है। वो धीरे धीरे वो बेनकाब हो रहा है। और मैं, मेरी ऐसी सोच है कि पब्लिक भी समझ गई है कि भाषण, विज्ञापन, टेलीविजन अलग है और धरातल पर अलग कार्रवाई हो रही है।
सचिन जी, एक सवाल है। आपने अभी कहा जैसे कि आप लोग काफी घूम रहे हैं और बदलाव की बयार बह रही है, चलता रहेगा। तो अगर बदलाव की बयार है तो वोटिंग के टाइम में जिस जिस दिन वोटिंग हो रही है, एंटी इनकम्बेंसी में मुखर मुखर लोग ज्यादा निकलते हैं वोट करने के लिए, लेकिन बड़ा ही बेरुखी सा है, उदासीन सा माहौल है। तो ये बदलाव में ये माहौल फिर क्यों?
इसमें एक और ऐड कर दे रहा हूँ कि चूंकि आपकी गलती कि आप जैसे आपने कहा कि आप बहुत घूम रहे हैं और वो उस पर मैं बाद में आऊँगा कि आप वास्तव में सबसे अधिक घूमने वालों में हैं। तो कांग्रेस के लिए रियलिस्टिक इस चुनाव में आपको सबसे अधिक सर्जेंस कहाँ पे लग रहा है? दोनों।
पहले आपका सवाल देता हूँ मैं। जहां पर द्विपक्षीय मुकाबला है, जिन स्टेट्स में सीधा कांग्रेस बीजेपी की फाइट है, पिछले चुनाव में हम लोग वहां बेहतर नहीं कर पाए थे, लेकिन इस बार मुझे डिफरेंस बहुत ज़्यादा लग रहा है, खासकर जहां वन टू वन कॉन्टेस्ट है। ये चाहे राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल, यहाँ पे बाइपोलर कॉन्टेस्ट है, वहाँ पर हमारा स्ट्राइक रेट पहले से बहुत बेहतर रहेगा और यही कारण रहेगा कि भाजपा की संख्या बहुत अधिक गिरेगी। आ, आपका सवाल उसके संदर्भ में था वोटिंग।
वोटिंग
देखिए, दूसरा पहलू ये है कि जो पहले बहुत प्रभावित थे भाजपा के नेताओं के भाषण से, उनकी राजनीति से, उनकी जो अग्रेसिव स्टैंड था, जिस उत्साह से लोग आके वोट डालते थे, उनके समर्थक और संघ परिवार का जो था, शायद वो भी थक चुके हैं, उब चुके हैं, वो भी उदासीन हो चुके हैं, वो घर बैठ गए हैं। और जो इंडिया अलायंस और कांग्रेस के कोर वोटर्स से शायद वो ज़्यादा सामने आए हैं। तो ये दोनों तरफ आर्ग्यूमेंट जा सकता है, लेकिन वोटिंग बहुत ज़्यादा कम हुई ऐसा भी नहीं है। लेकिन एक बात जरूर आश्चर्यजनक लगी मुझे कि 10 दिन के बाद वोटिंग परसेंटेज अचानक 7% बढ़ गई, 6% बढ़ गई, और उसका पूरा विवरण नहीं आया है कि जिले वाइज कहाँ कितने वोट बढ़े हैं। निर्वाचन आयोग ने 10 दिन के बाद आंकड़ों में 6% का इजाफा दिखाया है, वो अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा कभी हुआ नहीं पहले। एक सेकंड, जब पहले पेपर बैलेट होते थे तब भी 12 घंटे, 24 या 48 घंटे में सब डेटा कोलेट हो जाता था। अब आयोग क्या कह रहा है वो अलग बात है, लेकिन मैं बता रहा हूँ पिछले इतने 14-15 चुनाव हो गए हैं, कभी भी 10 दिन का डिले। अच्छा, ईवीएम जब हम यूज कर रहे हैं, जब पेपर बैलेट थे तो 4 चरण 5 चरण में चुनाव हो जाता था, अब 7 चरण में हो रहा है चुनाव ईवीएम। बल्कि ईवीएम का मतलब सरलता है ना भाई, आप इलेक्ट्रॉनिकली कर रहे हैं तो जल्दी और बड़ा क्लीन इलेक्शन हो जाना चाहिए था। लेकिन वो जो इजाफा हुआ है उसका जो ब्रेकअप हम लोग ने मांगा है कि किस कौन से कॉन्स्टिट्यूएंसी में कौन से जिले में इतने लाख इतने हजार इतने मत बढ़े हैं, वो ब्यौरा देना चाहिए इलेक्शन कमीशन को। आप कह रहे हैं।
ईसीआई का एक कहना था, मीडिया स्टोरी नहीं।
हाँ,
ईसीआई ये कहता है कि पहले तो कोई नियम ही नहीं है कि हम इसका डेटा रिलीज करें। नंबर नंबर टू, उन्होंने कहा कि सेवनटीन सी ईवीएम में जैसी लोग हो जाती हैं, जितने भी वोट सेवनटीन सी हम कैंडिडेट को या एजेंट जितने भी है उसके उन्हें दें। जब भी वो काउंटिंग होगी तो जाहिर है मानो किसी ईवीएम में 2000 वोट पड़ी तो 2000 काउंट कर लीजिए, अगर उसमें वेरिएशन आता है तो आप चैलेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके का कोई उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, उस समय वोटिंग जो पोलिंग स्टेशन बने हुए हैं दूर दराज में या पोलिंग पार्टी को जाने में समय लगता है, उनका जो कहना है ईसीआई का वहां से आने में समय लगता है, तो इस वजह से थोड़ा थोड़ा इंक्रीज होता है। और ये ऐसा नहीं पहले से होता
मैं इतना ही बोलना चाह रहा हूँ कि इन पिछले पचास सालों में सड़कें बेहतर हो गई, मोबाइल फ़ोन आ गया, गाड़ियां बेहतर हो गई, तो जो समय लगता है जाने में और आने में पहले से कम होगा ज़्यादा होगा। सन बासठ में जिन पहाड़ों में जाने में चार दिन लगते थे, अब दो दिन में पहुंच जाता है इंसान। तो ये तर्क मैं सिर्फ सहमत नहीं हूँ कि जो पूरी पार्टी है वो घोड़े और खच्चरों पे आ रही है, टाइम लगता है। आजकल तो हेलीकॉप्टर से जा रही मशीन है, टेक्नोलॉजी है, वेब कॉन्फ्रेंस है, जूम कॉल है, डेटा देने में कोई दिक्कत नहीं, इलेक्ट्रॉनिक सब कुछ हो रहा है। जब कनस्तर में थे बैलेट पेपर, तब ढोके लाते थे, दो दिन में आ जाते थे। आज आप दस दिन तक, मैं सवाल नहीं उठा रहा हूं, मैं तो कह रहा हूं कि लोग ये पूछना चाह रहे हैं कि अगर इतना वोट बढ़ा है तो उसका ब्रेकअप देने में क्या अच्छे नियम कानून क्या चीज होती है, विश्वसनीयता होती है ना, क्रेडिबिलिटी होती है। आज सुप्रीम कोर्ट का कोई जज है, वो निर्णय दे दे तो देश में कोई सा भी पार्टी हो उस, उस केस के अंदर सबको मानेंगे, क्योंकि highest court of the land है, सब उसको रिस्पेक्ट करते हैं, कोई सवाल नहीं उठाता है, क्योंकि क्रेडिबिलिटी है ना, विश्वसनीयता है। कल उस पर सवाल उठ गया तो फिर अवमानना होगी ना ऑटोमेटिकली। तो इलेक्शन कमीशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे देश का अंग है, कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, तो उनको ऐसा मौका नहीं देना चाहिए कि कोई सवाल पूछे या सवाल पूछने की जहन में क्वेश्चन आए। मैं तो इतना कह रहा हूँ कि इतने साल बाद जब ये उन्नीस सौ बावन के चुनाव में लेके दो हज़ार चौबीस में जमीन आसमान का फर्क है, यंत्र तंत्र कम्युनिकेशन लॉजिस्टिक्स सब बेहतर हो गया है। तो ये बोलना कि दूर दराज के इलाकों से दस दिन बाद डेटा आ रहा है, मैं इसको ज्यादा गंभीरता से नहीं लेता।
एक बात चुनाव से दूर तक
एक सेकंड, ऐसा नहीं है कि मैं किसी संस्था या किसी व्यक्ति पे सवाल उठा रहा हूँ, मैं इतना कहना चाह रहा हूँ इवन एज अ सिटीजन ये बात गले नहीं उतरती है कि दस दिन के बाद आप छह परसेंट छह परसेंट वोट बहुत ज्यादा होता है लोकसभा चुनाव में।
फर्स्ट टू
मैं कह रहा हूँ इट इज अनप्रेसिडेंटेड.
करेक्ट।
एक परसेंट डेढ़ परसेंट मैं फिर भी समझ सकता हूँ, लेकिन छह सात परसेंट वोट बढ़ा है और वो भी क्लियरली कैटेगराइज नहीं कर रहे हैं कि होता कैसे मेरी विधानसभा से वोट बढ़ गए, तो आप बोलिए यहाँ पे तीन लाख अड़तालीस हजार पांच सौ चौहत्तर वोट बढ़े हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो डेटा भी नहीं दिया गया है। ये इसलिए लोग सवाल पूछ रहे हैं कि ये इस तरह का जो इजाफा हुआ है विदाउट डिटेलिंग, ये पहली बार हुआ है। हम्म।
अब आप अगर कांग्रेस पे हैं तो 2014 से अगर आप देखें, जैसे यूपीए का जो पतन हुआ तब से कांग्रेस के लिए एक कठिन समय रहा है। 14 से 10 सालों के बीच में कई सारे जो साथ छूटे जिनके साथ आप लोगों ने काफी काम किया, कहा जाता था जिसमें राहुल गांधी, आप लोग टीम हुआ करते थे, तो कई लोग एक के बाद आपके सामने हुए, हल्की नाराजगी बीच में आपकी भी आई। तो ये जो पार्टी का पुनर्निर्माण का जो दौर चल रहा है और इस चुनाव में, तो किस क्या लग रहा है कि ये जो एक हर पार्टी में कई बार एक दौर आता है जहाँ पे पार्टी नीचे जाके बनती है, ये ये पार्टी किस दौर में लग रही है और इसमें आप अपनी भूमिका को आगे किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, दो तीन बातें। आपने जो कहा कि बहुत से लोग पार्टी छोड़ के गए हैं, तो बहुत से लोग पार्टी में आए भी हैं और 10 साल का लंबा समय होता है, तो कई लोगों को नागवार गुजरा होगा कि भाई विपक्ष में रहना है, संघर्ष करना है और हमेशा ही बड़ा कठिन समय रहता है। उनकी व्यक्तिगत एक चॉइस हो सकती है कि किस पॉलिटिकल फिलॉसफी को फॉलो करना है या किस धरा पे जाना है, ये व्यक्तिगत निर्णय होता है। लेकिन समय बताएगा और जनता बताएगी कि वो निर्णय सही था या गलत था। और जैसा आपने कहा कि हम राहुल जी के साथ जो लोग काम करते थे आज वो पार्टी में नहीं हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जो उनसे पहले से राजनीति में थे, चाहे वो गुलाम नबी आज़ाद हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं, अशोक चव्हाण हैं, सब मुख्यमंत्री रहे और एक अलग जनरेशन के हैं। तो हर पीढ़ी है, कुछ लोग ज्वाइन भी किए हैं, लेकिन ये उतार चढ़ाव जीवन में और खासकर पॉलिटिकल लाइफ में होते हैं। अ, तो मैं ऐसा मानता हूँ, जहाँ तक आपने मेरी बात करी, देखिए मेरी असहमति जो थी वो प्रदेश में थी और मैं धन्यवाद देता हूँ केंद्र नेतृत्व का कि मैंने जो सुझाव दिए थे, अ, क्योंकि 30 साल में हम जब सरकार बनाते हैं हमेशा हार जाते हैं, भाई कोई कारण तो होगा ना, हम हर बार चुनाव जीतते हैं फिर हार जाते हैं, जीतते हैं फिर हार जाते हैं। तो हम चाहते थे कि इस बार हम दोबारा सरकार रिपीट करें और हमारे यहाँ 200 विधानसभा सीटें हैं। जब पहले हारते थे तो हम 200 में से 20 पे रह गए, एक बार 50 पे रह गए, इस बार हम 72 जीते हैं। तो पार्टी ने हमारे दिए गए सुझावों को संज्ञान में लेकर कमेटी बनाई, उस पर कुछ एक्शन लिया और एक कोर्स करेक्शन हम लोगों ने किया। बहुत सारे मुद्दे थे और मैं शुक्रिया करता हूं कि उन्होंने उस स्टेप्स को उठाया, उसके बाद हम लोग बेहतर परफॉर्म कर पाए। सरकार नहीं बना पाए, उसका खेद मुझे भी है, पूरी ताकत हम लोगों ने लगाई। लेकिन जिस ऐस, जिसकी बात आप कर रहे हैं वो कुछ वर्ष पहले काम करने के तरीके से असहमति हो सकती है और जो केंद्र नेतृत्व है उसने तो हमेशा ही बात को संज्ञान में लेकर उस पर कठोर कार्रवाई करी है, तभी उसका फल हमको देखने को मिला है कि हम लोग आज बहत्तर हैं दो सौ में से, तो हमारा जो हार जीत का डिफरेंस है वो डेढ़ परसेंट वोट का है, डेढ़ या दो परसेंट का है।
लेकिन
अ, सचिन जी, अ, अभी आपने कहा कि इस बार कोई वेव नहीं है, किसी के पक्ष में विरोध में नहीं है। दस साल हो गए एनडीए की सरकार को, उससे पहले दस साल कांग्रेस की यूपीए की सरकार थी, तो 2013-14 में जो वेव बनी वो बहुत ही एंटी इनकम्बेंसी वाली थी। तो इस बार आप बहुत सारे मुद्दे उठा रहे हैं कि एनडीए सरकार ने जो कमियां रही हैं, तो ये क्या एनडीए बीजेपी की ये सफलता है कि उसने वेव नहीं बनने दी, या विपक्ष की नाकामी है कि वो वेव बना नहीं पाया?
देखिए, वेव तो 2004 में भी नहीं थी।
वो भी ऐसा चुनाव था जो वेवलेस चुनाव था, लेकिन इंडिया शाइनिंग का प्रोपेगेंडा वाजपेयी जी की सरकार ने किया, लेकिन रिजल्ट उसके विपरीत आया था। तो वेव हर चुनाव में नहीं बनता है। कई बार एक परिस्थिति बन जाती है कि एक, एक मुद्दे को लेकर या एक मूवमेंट को लेकर पॉलिटिकल लैंडस्केप बिल्कुल शिफ्ट कर जाता है। ऐसा चुनाव में नहीं रहा, लेकिन दस साल का लंबा समय होता है और ये नेचुरल फिनोमेना है कि जब लोग नाउम्मीद हो जाते हैं या हताश रहते हैं तो बदलाव चाहते हैं, उसका लाभ हम लोगों को मिलेगा। और कुछ देखिए, हम लोगों ने भी एक जो इंडिया अलायंस का गठबंधन किया, उसके बाद ही बीजेपी जागी और इंडिया का गठन किया। पहले तो इंडिया खत्म हो चुकी थी ना, अकाली दल, जेडीयू, शिवसेना सब छोड़ गए थे बीजेपी को, सिंगल पार्टी रूल चल रहा था। जब इंडिया अलायंस बन गया और इंडिया अलायंस के जो पॉलिटिकल पार्टनर्स हैं, आप उनका वोट शेयर जोड़ लीजिएगा उन 2019 में तो पैंसठ परसेंट है। ये आंकड़ा देख के बीजेपी ने कहा अब हमको भी इंडिया बनाना पड़ेगा, तो उन्होंने फिर सब लोगों को जोड़ के जैसा भी टूटा फूटा अपना इंडिया बना लिया। लेकिन वेव ना होने का मतलब नहीं है कि लोग डिसाइसिव मैंडेट नहीं देते हैं। ये हमने 2004 में देखा था। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो मेरी फीलिंग है, अब हो सकता है सही गलत तो पता पड़ेगा चार जून को, लेकिन मेरी फीलिंग है कि बदलाव हो रहा है। और दक्षिण भारत में मैंने कहीं कहा भी था कि बीजेपी जो है साउथ में साफ और नॉर्थ में हाफ। तो अभी जो रैली हुई है राहुल गांधी जी की और अखिलेश यादव की उत्तर प्रदेश में, फूलपुर में, इलाहाबाद में, वहाँ पर भी जो बहुत ज़्यादा उम्मीद बीजेपी करती है कि हम पूरा स्वीप कर लें, ऐसा होने वाला नहीं है। अधिकांश सीटें उत्तर भारत में, खासकर यूपी में, इंडिया अलायंस जीतेगा।
और दिल्ली में दिल्ली में जो रहा है, अभी दिल्ली में भी आप कैंपेन कर रहे हैं, दिल्ली को लेके कुछ आपको लगता है कि पिछले दो बार से लगातार सात जीरो सात जीरो है और इस बार अलायंस है आप लोगों का, आम आदमी पार्टी और आपका, तो आज की स्थिति क्या लगती है?
जी। हम्म।
विरोधाभास भी है दोनों पार्टियों में, दोनों को छह महीने बाद एक दूसरे के खिलाफ भी लड़ना है, तो अभी क्या लगता है दिल्ली में स्थिति क्या?
देखिए, भविष्य के गर्भ में क्या हमें नहीं पता।
जी।
आज मैं बता सकता हूँ आपको, अगर सातों सीट पे बीजेपी कॉन्फिडेंट होती तो अपने छह उम्मीदवार बदलती क्यों? कुछ तो कमी होगी उनके अंदर। आप एंटी इनकम्बेंसी बोलो या शॉर्ट कमिंग रही होगी तो बदलो, और सातवां नहीं बदला इन्होंने नॉर्थ ईस्ट वाले, उसको जनता बदल देगी, उनको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिल्ली के अंदर भी देखो, दिल्ली क्या है, इसमें सब राज्यों के लोग रहते हैं। It is a mini representation of all of India. तो ये बड़ा महत्वपूर्ण चुनाव है और हम लोगों को लगता है कि हमारा जो गठबंधन है दिल्ली के अंदर वो कारगर साबित होगा, क्योंकि आप वोट शेयर जोड़ लीजिए या जो हमारा वोटिंग, हमारा जो पॉपुलेशन है उसको जोड़ लीजिए तो बीजेपी से भारी पड़ता है। बाकी मैं तो इतना ही कहूँगा कि सातों सीटों में जो हमारे उम्मीदवार हैं वो अच्छी टक्कर में हैं और आज की डेट में मानता हूँ कि हम लोग थोड़ा आगे हैं।
दिल्ली में आप ऑब्जर्वर भी हैं, आपको दिल्ली की जिम्मेदारी भी दी गई है, तो क्या अरविंद केजरीवाल राहुल गांधी एक साथ दिख सकते हैं या?
मेरे को एक सीट की जिम्मेदारी दी है नॉर्थ ईस्ट की, और लेकिन बाकी हम सब मिलकर लड़ रहे हैं।
नॉर्थ
हाँ, नहीं, राहुल जी और हम सब मिलकर कई कार्यक्रम कर रहे हैं, ऐसा नहीं। अभी अखिलेश यादव और राहुल जी ने इकट्ठा प्रोग्राम किया, उद्धव ठाकरे साहब और सब लोग, तो ऐसा नहीं है कि ममता बनर्जी और खड़गे जी का प्रोग्राम साथ नहीं हुआ, इसका मतलब नहीं है कि वो इंडिया अलायंस के बाहर चली गई हैं। कई बार लॉजिस्टिक्स होता है, अलग अलग चरणों में चुनाव हो रहा है, हर नेता हर जगह नहीं पहुंच सकता है, लेकिन हम लोग मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। जब राहुल गांधी जी ने भाषण में खुद ही कहा, चांदनी चौक में दिल्ली मीटिंग की थी कि मैं मैं डालूंगा झाड़ू पे वोट और ये वो डालेंगे हाथ पे वोट, तो गठबंधन गठबंधन ही होता है।
सर दो सवाल हैं। एक तो हालांकि आपने पहले ही कहा कि अभी पीएम के लिए कैंडिडेट हमने डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन फिर भी एक बड़ा वोटर कैटेगरी कंफ्यूज वोटर की है जो बीजेपी को भी नहीं चाहता, मोदी जी को भी नहीं चाहता और इधर विपक्ष में जाना चाहता है, लेकिन वो यहाँ कहता है कि एक कैंडिडेट ऐसा हो जो मुझे लगे मोदी की टक्कर का है कि आगे क्या होगा देश का, जो भी सोचता है उसमें यूथ भी हो सकता है आगे। तो एक सेकेंड, आपको क्या लगता है कि अगर कैंडिडेट हम डिक्लेयर करते हैं, क्योंकि बात बीजेपी की नहीं है, बात इस समय मोदी की है, क्यों फ्रंट पे मोदी जी, तो क्या फायदा मिलता?
हाँ,
सेकंड is CAA और NRC को आप कैसे देखते हैं?
सेकंड पहले देता हूँ जवाब। ये CNRC जो है, क्या देश की ये टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए?
ये मंत्री
क्या हमारी पहली प्रायोरिटी ये नहीं होनी चाहिए कि चीन जो हमारे अंदर सीमा में घुस गया है उसको बाहर फेंकें? क्या हमारी प्रायोरिटी नहीं होनी चाहिए कि हम रोजगार उपलब्ध कराएं, महंगाई कम करें और जो हमारे लिखित वादे थे उनको पूरा करें? ये NRC CAA जो है ये एक रणनीति का हिस्सा है। ये कोई बहुत ज़्यादा लोगों की जनता की डिमांड थी या लोग बहुत इसकी वेट कर रहे थे कि कब भाजपा सरकार बने और ये CAA लेकर आए, ऐसा नहीं है। उन्होंने अपने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को और धार देने के लिए इस प्रकार के कानून बनाए हैं और इससे क्या है, लोगों का ध्रुवीकरण होता है जब किसी बिरादरी समाज में हो अलग अलग राज्यों में। और क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक ट्रू सेंस में नेशनल पार्टी नहीं है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में दक्षिण में वो अभी भी बस अपने फील ही कर रहे हैं वहाँ पॉलिटिकल लैंडस्केप क्या है, तो उनके स्टेक्स नहीं है। तो इतना बड़ा मुल्क है, इसमें नाना प्रकार के जाति बिरादरी समाज के लोग रहते हैं, अलग अलग वेशभूषा हैं, परंपराएं हैं, कल्चर है, खाना पाना, रहन सहन है। तो वो ढंग से इस देश की जो विविधताएं हैं उसको उसका संज्ञान लेकर उस तरह का नीति निर्माण नहीं कर पा रहे हैं। वो तो अपना ही जो धड़ा है उसको मजबूत करने के लिए इस प्रकार के लोग ये लेके आते हैं। हम लोगों का political party as a political party हमारा स्टैंड स्पष्ट है, लेकिन मेरा व्यक्तिगत मानना है कि देश की प्रायोरिटी नहीं है ये, तो सिर्फ राजनीति चिपकाने के लिए इसको उन्होंने हर जगह जाके कहा है। बंगाल में जाते तो बोल देते हैं ताकि उनको फायदा मिल जाए, क्योंकि आज से पाँच सात साल पहले बीजेपी बंगाल में थी, तो अपने आप को जीवित करने के लिए कहीं ना कहीं वो एक फुटहोल्ड ढूंढते हैं, इसलिए कर रहे हैं।
देश की जरूरत नहीं लगती है।
मुझे लगता नहीं है कि बहुत प्रायोरिटी है। ठीक है, आप करना चाहो तो उसमें संशोधन कर सकते हो, संवाद चर्चा कर सकते हो, लेकिन देश की प्रायोरिटी ऐसा है, ये दो इश्यूज मैं नहीं मानता हूँ।
सचिन, मेरा सवाल ये है कि अभी आपने कहा कि जहां बाइपोलर है, आप और बीजेपी सीधे टकरा रहे हैं, कांग्रेस और बीजेपी, वहां पे इस बार चांसेस अच्छे लग रहे हैं। क्या वजह है कि अभी तक जब भी कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने आए वहां कांग्रेस कमजोर पड़ जाती है? क्षेत्रीय दल जहां भी हैं वो बीजेपी को रोक लेते हैं। आप उनकी 10 साल की 15 साल की जो सत्ता है उसको नहीं आसानी से छीन पाते और 5 साल की सत्ता आसानी से गंवा देते हैं। तो क्या लगता है कि किस स्तर पे ये कमजोरी है, क्योंकि दोनों ही राष्ट्रीय दल हैं?
तो आपके सवा, सवाल में जवाब छिपा हुआ था।
आपने कहा अब तक, कि आपने ठीक कहा, मैं इसको डिनाई नहीं करूंगा। हिस्टोरिकली पिछले दो चुनावों में हम लोग जो हमारी संभावनाएं थी उनको टैप नहीं कर पाए और कामयाबी भी हमको नहीं मिली थी। लेकिन समय बदलता है, इन पाँच सालों में बहुत कुछ बदला है और जिन स्टेट्स में बाइपोलर कॉन्टेस्ट है वहाँ पे आप देखिए परिणाम, चार जून को पता पड़ेगा आपको, हम लोग बहुत बेहतर परफॉर्म करेंगे, क्योंकि लोग भी अब देखो वो अपने सीमा पहुंच चुके हैं ना, मतलब अलग-अलग राज्यों में मैक्सिमम सीट्स तक पहुंच चुके हैं, तो what goes up must come down, एक तो वो लॉ प्रिवेल करेगा। दूसरा हम लोगों ने भी प्रोएक्टिवली काम किया है, लोगों से जुड़ने का काम किया, और ये किसान आंदोलन, तीन कृषि कानून जो बनाए थे और जो अड़ियल रवैया रहा, और जैसे मैंने कहा ना एक प्रतिशोध की भावना से जो काम किया है, विपक्ष को टारगेट किया है, लोगों का चरित्र हनन करने का काम किया है, इसको लोग बहुत अच्छी तरह लेते नहीं है। मुख्यमंत्रियों को जेल में डाल देना, इन सब का इफेक्ट पड़ेगा। और मैंने फिर कह रहा हूँ, इंडिया गठबंधन का सबसे बड़ा दल कांग्रेस पार्टी है। कांग्रेस अगर बाइपोलर कॉन्टेस्ट में अपना स्ट्राइक रेट हम लोग बेहतर करेंगे, उसका फायदा इंडिया अलायंस को मिलेगा, और ये होने जा रहा है, ऐसा मैं मानता हूँ।
सचिन जी, एक चीज, आपका पहला टारगेट ये है कि बीजेपी को रोकना बहुमत से पहले, जो आप कह रहे हैं कि बयार बह रही है और बीजेपी रुकेगी। अगर बीजेपी 220, 230 तक रुकती है तो जाहिर सी बात है कि आप लोग भी 230, 40 पे पहुंचेंगे। आप अपने कुनबे को इलेक्शन के बाद कितना प्रोटेक्ट कर पाएंगे? आप लोग बिल्कुल कोर में बैठे हुए हैं। ये सबसे बड़ा चुनौती, जैसे कि हाल में मोदी जी ने कहा कि चुनाव के बाद इंडिया गठबंधन ही बिखर जाएगा, तो उस कुनबे को कैसे रोकेंगे अगर बीजेपी को आपने रोक दिया तो? दूसरा है कि आप अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे?
किससे प्रोटेक्ट करना है हमारे?
बीजेपी से। कल को सरकार बनाने के लिए आपके आ,
बीजेपी क्या
हाँ, ये सबसे बड़ी कांग्रेस की।
आ, आपके चुनौती है कि आपके जो अभी छत्रप हैं वो पता लगे कि वही टूट टूट के जाने लगे बीजेपी में, क्योंकि वो पावर में है अभी, इलेक्शन के बाद भी जी।
अभी चुनाव चल रहा है, चुनाव परिणाम के बाद राष्ट्रपति महोदया तय करेंगी कि किसको बहुमत है और किसको न्योता देना है।
<laughs>
अभी बहुत जल्दबाजी होगी, आप आंकलन लगा रहे हैं अगर ऐसा होगा तो वैसा होगा। मैं ऐसा मानता हूँ कि ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो पर्याप्त मैजिक फिगर है वो हमको प्राप्त होगा।
एक नंबर दे दीजिए।
और मैं बता रहा हूँ, जब दो सौ बहत्तर से कम में बनेगी नहीं ना, तो ज़्यादा ही आएंगे उससे।
ठीक है।
इसमें आपने बोला कि
और जो तोड़फोड़ करनी थी उन्होंने ऑलरेडी कर ली है। जो एक दो हमारे साथी चले गए एनडीए में, वो चल, चले गए, चाहे नीतीश कुमार जी हों चाहे दूसरी पार्टी हो। लेकिन आपने कहा अपने कुनबे को जोड़ के कैसे रखेंगे। जो ओरिजिनल एनडीए था शुरू में, उसमें शिवसेना, अकाली दल, जेडीयू, वो सब छोड़ चले गए थे। तब सत्ता में थे ना भाई, जब सत्ता में आपको छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, कुछ बहुत ही पीड़ा होगी उन लोगों को। तो इनको सब परख चुके हैं, कभी ना किसी किसी ना किसी मौके पर सब दल परख चुके हैं कि कितनी विश्वसनीयता है और कितने ये रिलायबल पार्टनर साबित होंगे। इसलिए जो आज हमारे साथ हैं हैं, बल्कि मैं तो उल्टा कह रहा हूँ, जब हवा का रुख बदलेगा तो बहुत से ऐसे साथी जो वहाँ बैठे हैं, हो सकता है वो लांग के रह जाए, हम इंडिया अलायंस की तरफ आ जाए, ये ज्यादा संभव है।
जी, आपने अभी मंजीत जी के सवाल का जवाब दिया, आपने कहा कि कुछ स्टेट्स में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, कौन से स्टेट्स
जैसे मैंने कहा ना, जो बाइपोलर स्टेट्स हैं, जैसे हरियाणा है, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है, उत्तराखंड, हिमाचल, तो यहाँ पर सीधा कॉन्टेस्ट बीजेपी कांग्रेस का होता है। तो यहाँ पिछली बार हम बहुत बेहतर नहीं कर पाए थे, बल्कि हार्डली कोई दो पाँच सात सीट जीते होंगे मध्य प्रदेश, तो वहां पर हम लोगों को बहुत लाभ मिलेगा इस बार, और वही
मध्य प्रदेश।
अब आते हैं
मेन कारण रहेगा बीजेपी के संख्या बल गिरने का।
अब आते हैं सचिन पायलट पे, कांग्रेस नहीं, हाल के अगर चार पांच साल देखें तो बहुत ही इंटरेस्टिंग आपका रहा है इसमें। अगर अभी आप आ, सोशल मीडिया पे जाएं या बाकी जगह जाएं तो जब भी कांग्रेस की क्राइसिस होगी तो एक बड़ा तबका एक आता है या लोगों में कि सचिन पायलट को कांग्रेस अध्यक्ष बनाए, सचिन पायलट पीएम फेस हो सकते हैं, कई तरह की चर्चा होती है। ये एक होगी चर्चा।
किन चक्रों पड़ रहे हो, किन चक्रों में पड़ रहे हो भाई?
नहीं नहीं, मतलब उसको मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, नहीं नहीं, मैं उसमें उसका रिफ्लेक्शन फिर आ गया था।
सवाल है।
तो इसको अगर आप आ, कुछ स्पेसिफिक डाटा सपोर्ट करें तो जब भी कांग्रेस की अगर कैंडिडेट्स की डिमांड आती है तो सबसे ज्यादा अगर गांधी के बाद, परिवार के बाद राहुल गांधी या प्रियंका के साथ सबसे अधिक रैलीज की डिमांड आती है तो आपकी आती है। इसका भी ये डाटा ये है कि पिछले अगर तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक में अगर देखें तो सबसे ज्यादा अधिक रैलियां आपने की हैं। इस चुनाव में भी शायद सौ से ऊपर, या आप करेक्ट करेंगे जो भी, मुझे लग रहा है कि कांग्रेस की ओर से सबसे अधिक रैली करने वाले आप हैं तमाम जगहों पे। तो आप अपने लिए इस पार्टी में किस रोल को आप देख रहे हैं?
देखिए, वो अलग बात है, क्योंकि पिछले बीस पच्चीस सालों में मैंने भी कभी किसी को ना नहीं कहा। कोई उम्मीदवार या पार्टी का आदेश आता है देश के किसी कोने में, कितना दुर्लभ हो, जब मैं सरकार में मंत्री था केंद्र सरकार में तब भी, या जब मैं प्रदेश में अध्यक्ष राजस्थान का था, तो विधानसभा चुनावों में, लोकसभा चुनाव में, उपचुनावों में, मैं तो बल्कि नगर पालिका के चुनाव होते हैं वहां भी कोई बुलाता है मैं चला जाता हूँ, क्योंकि पार्टी के नेताओं के साथ एक अटूट और आत्मीय संबंध बनाना मेरी रुचि भी है और मुझे लगता है बहुत अनिवार्य भी है, क्योंकि जब तक हम वहाँ जाएंगे नहीं, लोगों से मिलेंगे नहीं, उनके इश्यूज को समझेंगे नहीं, तो आपको भाषण देने को बुलाएगा कौन?
जी।
भाई मैं अगर कहीं किसी राज्य में जा रहा हूँ तो वहाँ की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, वहाँ के जो राजनीतिक कंपल्शंस हैं, उसको समझना, उसको अंडरस्टैंड करना, उस पर एक व्यापक सोच रखना, तभी तो उसको आप अपनी बातों में कह सकते हैं। तो वो देश भर में जाने का मौका मुझे मिला क्योंकि पार्टी ने बहुत बार मुझे वहाँ भेजा। देश भर में मेरे संपर्क में लोग हैं और मीटिंग रैली करना तो देखो पार्टी की ड्यूटी होती है। जहाँ भी मुझे बोलते हैं मैं निसंकोच जाता हूँ और जाता हूँ तो डट के वहाँ कैंपेन करके आता हूँ। उसका मुझे बड़ा फख्र है कि मुझे मौका मिलता है और मैं करता भी हूँ। लेकिन आज मुझे खड़गे साहब ने पार्टी का बना रखा है महासचिव और मैं इंचार्ज हूँ छत्तीसगढ़ का, लेकिन जहाँ जिस कोने में मुझे कहा गया मैं वहाँ जाता हूँ और इसका लाभ व्यक्तिगत व्यक्तिगत रूप से मुझे मिलता है, व्यक्तिगत रूप से, और पार्टी को मिलता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं अकेला मेहनत कर रहा हूँ। इस पार्टी में बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुझसे ज़्यादा मेहनत करते हैं और तभी तो हमारा जो आज हमारा जो रिसर्जेंस हो रहा है या हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, वो एक कलेक्टिव मेहनत का परिणाम है। किसी एक व्यक्ति करने से कुछ नहीं होता। ठीक है, दो पाँच दस लोग होते हैं जो ज़्यादा चर्चा में रहते हैं, लेकिन सब लोग मिलकर कर रहे हैं रिवाइव। लेकिन मैं इस बात पे स्टैंड करता हूँ कि कांग्रेस को हम सब लोगों को स्टेट्स में रिवाइव करना पड़ेगा। हम स्टेट्स जीत कर आएंगे तभी हम अपना पूर्ण बहुमत दिल्ली में ला पाएंगे। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब हम चुनाव जीते हिमाचल प्रदेश में, कर्नाटक में, तेलंगाना में, अक्सर जहां कांग्रेस एक बार थर्ड नंबर पे आ जाती है रिवाइव नहीं कर पाती, लेकिन तेलंगाना में बिल्कुल उल्टा हुआ, हम लोग पूर्ण बहुमत लेकर अपने दम पर सरकार बनाए, मतलब और जगह भी पॉसिबल है। तो स्टेट्स में रिवाइवल बहुत इंपॉर्टेंट है कांग्रेस पार्टी के लिए। स्टेट्स में रिवाइव करेंगे तो ऑटोमेटिकली हम लोग राष्ट्रीय स्तर पर रिवाइव करके और बेहतर कर सकते हैं।
सचिन, इसी से आपके सवाल से
ज़्यादा पदों की बात है, मेरे को पार्टी ने बहुत पद दिए हैं, केंद्र में, राज्य में, सरकार में, संगठन में, और इस पिछले तेईस चौबीस सालों में मेरा लगभग सभी पदों पे मुझे काम करने का मौका मिला है। और इसका मैं बहुत पार्टी का धन्यवाद करता हूँ कि बहुत कम उम्र में मुझे बहुत सारी जिम्मेदारी निर्वहन करने का मौका दिया। भविष्य में क्या होगा मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि मेरा फोकस और मेरा जो कर्मभूमि है वो राजस्थान है, और हम लोग वहाँ सरकार नहीं बना पाए थे, लेकिन मैं आशावान व्यक्ति हूँ, मैं हमेशा उल्टा सोचता हूँ। मैं सोचता हूँ कि चार साल और छः महीने बचे हैं, जब दोबारा वहाँ पे हम सरकार बनाएंगे। तो मैं तो रिवर्स काम करना शुरू कर दिया हूँ कि वहाँ पार्टी को दोबारा हम लोग मजबूत करें ताकि वहाँ सरकार बना पाएँ दो हज़ार अट्ठाईस के अंदर। तो उस दिशा में हम लोग काम करेंगे तभी हमें फायदा मिलेगा।
सचिन, अभी आपने जिक्र किया कि कांग्रेस फिर से मजबूती की ओर बढ़ रही है और हम राज्यों में नहीं कई बार हो पाता है, नहीं बना पाते हैं। क्या वजह रही है कि अगर देखा गया है कि जहां पे भी कांग्रेस सरकार लग रहा था कि सरकार बन रही है और नहीं बना पाई, उसका एक बहुत बड़ा कारण आपसी इनफाइट रही है, जो कि कांग्रेस का एक स्थायी भाव बन चुका था कि आपस में गुटबाजी हर राज्य में, आप कहीं कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक चले जाइए, ये कांग्रेस का एक स्थायी भाव था। आपके, आपके भी जो साथी रहे हैं, आपके भी राज्य में ये गुटबाजी का एक बहुत बड़ा वो रहा है। तो क्या आप वाकई मानते हैं कि कांग्रेस की जो संगठनात्मक एक कमजोरी रही उसमें कि आपसी इनफाइट भी एक बड़ा मुद्दा रही है, पहली बात। और दूसरी बात, क्या अब इस पे लगाम लग रही है और या इस पे लगनी चाहिए? और तीसरी बात क्या है कि, कि अब कैसे इससे उभर के पार्टी मजबूत हो सकती है?
पहले तो आपको स्पष्ट कर दूं, आपने कहा पार्टी को नुकसान हो सकता है इन बातों से। 2013 में मैं तो केंद्र की राजनीति में था, तो राजस्थान में नहीं था। तब 200 में से राजस्थान में हम जीते सीट 21। उसे दस साल 2003 में मैं सांसद शायद नहीं बना था, उस टाइम बन गया नहीं बना था, हम रह गए 50 पे। और जो आप अब कह रहे हैं कि ऐसा रहा आपकी वजह से, आपके पत...
नहीं, आपने कहा एक
नहीं, नहीं, मैं, मैं बता रहा हूँ, आप, मैं सवाल का सवाल हूँ।
इस बार हम जीते हैं बहत्तर विधायक। तो जब तेरह में मैं स्टेट राजनीति में था ही नहीं, मैं तो चौदह में गया हूँ अध्यक्ष बनने के बाद, और तीन में जब मैं वहाँ इन्वॉल्व भी नहीं था, तब हम बीस पचास पे थे, इस बार बहत्तर पे आए हैं। तो पहले से फिफ्टी परसेंट इंक्रीज हम लोगों ने किया संख्या बल एम एल एज की। लेकिन ये जो आप कह रहे हैं ना इनफाइटिंग, ऐसा नहीं होता। हर स्टेट में प्रभावी नेता होते हैं, सबकी महत्वाकांक्षाएं होती हैं, उसको बेहतर हम मैनेज कर रहे हैं, आ, लेकिन उसका फायदा भी मिलता है। आपके सपोर्टर्स, आपके सपोर्टर्स, इनके सपोर्टर्स मिलके काम करते हैं तो ज़्यादा रहता है। दूसरे दलों में देखा मैंने, वहाँ तो एक तरफा है, डिक्टेट कर दिया तो वैसे ही होगा। तो हमारे यहाँ अपनी बात रखने का, बोलने का एक ज़्यादा एल्बो रूम और स्पेस मिलता है, उसका पार्टी को लाभ भी मिलता है, ताकि ऐसा नहीं चले कि भाई एक ही व्यक्ति के पीछे सब कुछ दौड़ रहा है, दो चार दस बीस नेता होते हैं तो पूरा माहौल अच्छा बन जाता है उससे।
सचिन जी, ये दिल्ली में आपने जैसे कहा कि आम आदमी पार्टी के साथ जैसे केजरीवाल भी कांग्रेस नेताओं के सपोर्ट में हैं, जेपी अग्रवाल के लिए रैली की, कल कन्हैया कुमार के लिए करने जा रहे हैं, तो क्या आने वाले विधानसभा चुनाव में आप दोनों के बीच फिर से गठबंधन की कोई संभावना आप देखते हैं?
हम्म। हम्म। देखिए, राजनीति में समय से पहले किसी भी संभावना को खारिज करना या एक्सेप्ट करना गलत होता है। आज हम चुनाव लोकसभा का लड़ रहे हैं, हमारा गठबंधन है, उदाहरण के तौर पर पंजाब में नहीं है, वो एक पॉलिटिकल रियलिटी है, क्योंकि वहाँ कांग्रेस प्रमुख विपक्षी दल है, तो वहाँ में हमें लगा कि हम अपना चुनाव लड़ते हैं और जो जीतेगा इंडिया अलायंस का जीतेगा। दिल्ली में हम लोगों ने अलायंस किया है, हरियाणा में किया है, वहाँ पे हमको लगा बीजेपी के साथ मुकाबला करने के लिए हम लोगों को लाभ मिलेगा। और आज लोकसभा में मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, जैसा आपने कहा कि मुख्यमंत्री कांग्रेस कैंडिडेट कर रहे हैं, मैं कल जो आम आदमी पार्टी कैंडिडेट है उसके लिए कैंपेन करने जा रहा हूँ साउथ दिल्ली में। तो हम लोग आपस में कैंपेन करें क्योंकि हम अल्टीमेटली फायदा चाहते हैं। हम चार सीट छोड़ रहे हैं, कोई तीन सीट छोड़ रहा है, किससे छोड़ रहे हैं, ताकि हमको पॉलिटिकल फायदा मिले। हम कैंपेन नहीं करें और आधे मन से करें, फायदा क्या फिर करने का अलायंस? अलायंस अगर करनी है तो उसका लाभ तब मिलेगा जब हम एक दूसरे कैंपेन करेंगे, वो ट्रांसफर होगा और एकजुटता से लड़ेंगे। तो हम लोग पूरी तरह पूरे अलायंस किया है तो पूरे मन से किया है और पूरी लॉयल्टी और पूरे कमिटमेंट के साथ हम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन भविष्य में क्या होगा अब आज कहना बड़ा मुश्किल है।
नहीं, भविष्य में क्या होगा ये तो किसी को पता नहीं है, लेकिन फाइनल अगर कंक्लूड करें तो भविष्य में आप चार जून के बाद देश की हालत किस तरह से देख रहे हैं?
हम्म।
आपका एक अपना एक पॉलिटिकल असेसमेंट ये हम लोग के लिए आप बताएं, हम लोग बात है।
भाई मैं तो इस उम्मीद के साथ काम करता हूँ और हम लोग लड़ रहे हैं चुनाव जीतने के लिए, कोई चुनाव हारने के लिए नहीं लड़ता है। हम जीत के लिए लड़ रहे हैं, हम चाहते हैं हम जीते, हम जीतेंगे भी चार तारीख को। और बाकी जो जनादेश है उसको स्वीकार करना पड़ता है, कोई सच्चाई से मुंह नहीं फेर सकता है। लेकिन जो मैंने अब तक देखा है, जो एक्सपीरियंस किया, अनुभव किया है, वो पॉजिटिव है। लोग बदलाव चाह रहे हैं, अंडर करंट है, और भारतीय जनता पार्टी की सरकार का जो एक घमंड है या अहम है, जो रवैया है, उसको लोग नापसंद कर रहे हैं और अब थक चुके हैं, ऊब चुके हैं उन्हीं बातों को रिपीट कर करके। तो इसलिए उसका लाभ हम लोगों को मिलेगा और हम लोग सरकार बनेंगे चार तारीख को।
और अगर जीते तो आप उसमें सरकार में एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में आपको देख।
मैं तो चुनाव, मैं तो एमएलए हूँ, मेरा क्या रोल रहेगा, लेकिन सरकार बनेगी तो हम सबकी बनेगी, उसमें कोई हो ना हो महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन बदलाव हो। दस साल बहुत लंबा समय होता है, बदलेगा, नए लोग आएंगे, हम लोग अपने कमिटमेंट्स को पूरा करेंगे। उस कमिटमेंट को पूरा करने के लिए मैं अपना पूरा कंधा लगाऊंगा ताकि हम जो वादे किए उसको पूरा कर सकें।
शुक्रिया सचिन जी, पूरे NBT परिवार से आपको समय देने के लिए।
Thank you.
एक और संवाद हम लोग जुड़ते रहेंगे तमाम ऐसे नए नए लोगों के साथ, और चार जून के बाद फिर आपसे एक बार बात होगी, उम्मीद करते हैं।
<laughs> बिल्कुल।